एन जी टी एवं प्रदूशन ने अंतरन मंजल के आदेशों कुदर किनार करते हुए फैक्टरी संचालक लगातार फैक्टरियों के अपसिस्ट और कैमिकल यूपत काला पानी बनास नदी में छोड़ रहे हैं। जिसके बाद जिला मुख्याले पर संचालित टेक्स्टाइल फैक्टरियों के ओर से काला पानी बनास नदी में छोड़ दिया गया। और ये कैमिकल यूपत काला पानी जुला मुख्याले से 35 क्लो मिटर दूर सो लंकियों का खेडा रेड गैंदलिया गाउं तक पहुँच चुका है। कैमिकल यूपत काले पानी से न सिर्फ फसले खराब होंगी बलकि भूमी का जल भी दूशित होने का खत्रा बढ़ता जा रहा है। तो गाले पानी से लोगों में गंभीर बिमारियां जैसे चर्म रोख, खुजली, दाज जैसी गंभीर बिमारियां पनपने का डर भी सताने लगा है। भीलवाड़ा में संचालित अधिकांश फैक्टरियों से आए दिन बनास नदी में लगातार कैमिकल और ऐसेड युक्त काला पानी छोड़ा जा रहा है। और ये काला पानी मानव जीवन के लिए भी खत्रा बन सकता है। बनास नदी में छोड़ा गया अपसेड युक्त काला पानी गुवार्डी नाले से लेकर मंगरोप, खाती खेडा, पाटनिया, पीपली, सियार, कलुंदिया, महिशपुरा, सोलंक्यों का खेडा, रेण, गैंदलिया तक 35 किलो मिटर दूर तक पहुँच चुका है। बनास नदी में काला पानी ही बहरा है। जीवन पर असर पड़ेगा।